यस my dear, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का ग्रामर का वही लेके आए हैं। इसमें आप लोग सीखेंगे, इसमें सीखेंगे हम लोग नरेशन। क्या सीखेंगे अब इसमें करेंगे हम लोग नरेशन। तो नरेशन में आप लोगों को एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो ध्यान क्या रखना है वो आपको ये देखना है। इसको ना डायरेक्ट डायरेक्ट के नाम से भी जानते हो, नाम तो आप लोगों को पता है। इसमें मैं आप लोगों को कुछ ही ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिन्हें आप समझ के अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। यहाँ मैं आपको डिटेल में इसके रूल्स वगैरह नहीं बताऊंगा, यहाँ आपको दो चीज़ बताऊंगा। देखिए इसमें दो चीज़ होती हैं, जैसे हमने लिखा he said, अधिकतर ये एग्जाम्पल आप लोगों को मिलता है। इसके बाद में कॉमा फिर इन्वर्टेड कॉमा मिलता है। ये यहाँ कहता है फॉर एग्जाम्पल इसने कहा I am reading, I am reading a book. तो ये आप लोगों को ना यहाँ मिला देखने को, यहाँ आप लोगों ने इसको पढ़ा। अब यहाँ आप लोगों को जो देखना है वो क्या देखना है और ये करेक्ट कैसे होगा आप लोगों से, आपको इसको ध्यान से समझें। देखो ये कॉमा है, ये आप लोगों को अच्छी तरह से पता चल जाना चाहिए, इसको बोलते हैं हम इन्वर्टेड कॉमा। इन्वर्टेड कॉमा भी आप लोगों को ये दोनों का पता चल जाना चाहिए, इन्वर्टेड कॉमा। इसके अलावा अब हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है कि जो हमारा इन्वर्टेड कॉमा से पहले होता है, पहले यहाँ देखते हैं, यहाँ क्या देखते हैं, जो हमारा सब्जेक्ट है ना इसको हम एज it is लिख देते हैं। जो, जो काम हम एज it is करते हैं ना पहले उसी को देखते हैं। इसके बाद में, इसके बाद जो हमारा लिखा हुआ he said, इसको भी ऐसे ही लिख देंगे, इसमें भी कोई चेंज नहीं करेंगे। अब यहाँ से जो कॉमा है ना इसको हम लोग रिमूव करेंगे। रिमूव करेंगे it means क्या करेंगे कि जो कॉमा से हमारा ये वाला सेंटेंस है, हाफ सेंटेंस, ये अलग है, इसको हमें इस सेंटेंस के साथ जोड़ना है ताकि ये पूरा एक सेंटेंस बन जाए। अब इस सेंटेंस को एक बनाने के लिए हमें क्या करना है वो आप लोगों को अच्छी तरह से पता होगा। जब आप लोग एक, अ, दो चीज़ों को आपस में जोड़ते हो ना तो वहाँ जोड़, जोड़ने के लिए आपको कुछ आवश्यकता होती है। ऐसे ही ग्रामर है इसमें इंग्लिश में, यहाँ भी आपको आवश्यकता होती है और उसको क्या बोलते हैं, उसको आप लोग बोलते हैं कंजंक्शन। तो कंजंक्शन में अब हमें सेलेक्ट करना है कि भाई यहाँ कंजंक्शन क्या लगाएं और कौन सा लगाएं। इसके लिए ना वैसे तो ऐसा है कि मैंने यहीं इसी चैनल पे ना नरेशन की वीडियो पड़ी हुई है, वहाँ मैंने केवल और केवल तीन वीडियोज में ही आपको पूरे रूल्स को समझाया है। अगर आप चाहें तो वो भी देख लें, लेकिन आप टेंथ क्लास के बच्चे हो, अगर नहीं कर पाते कोई बात नहीं, मैं यहाँ आपको फिजिकली करके बताता हूँ। तो देखो बच्चों ये क्या है हमारा सब्जेक्ट है और ये क्या है हमारा फुल स्टॉप है लास्ट में। तो दो चीज़ देखने के बाद में हमें ये पता चल जाना चाहिए जो ये हमारा सेंटेंस है ना, ये वाला, ये हमारा सेंटेंस कौन सा है, इस सेंटेंस का हमें पता चल जाना चाहिए ये हमारा असर्टिव सेंटेंस है। कौन सा है, असर्टिव सेंटेंस। तो ये आप ध्यान रखें, जब यहाँ सब्जेक्ट हो लास्ट में फुल स्टॉप दिया हुआ हो, आप बिल्कुल बेधड़क होकर के यहाँ that he use करेंगे। That use करने का मतलब आपको पता चल गया है। अब ये कह रहा है यहाँ की I am reading a book, इसको हम कैसे चेंज करें और किसमें करें, इसको हम बाद में कराएंगे। पहले यही की हम आपसे एक चीज़ और पूछ लेते हैं, वो क्या है, जैसे इसमें लिखा आपने he said to me, he said to me. अब यहाँ कॉमा लगाने के बाद में सेम इसी सेंटेंस को हम प्रैक्टिस के लिए ले लेते हैं। यहाँ जैसे हम लोगों ने लिखा I am reading a book, तो I am reading a book ये आप लोगों ने देखा। अब इसको सेंटेंस को हमने ना एज इट इज लिया है, क्यों लिया है रीजन मैं अभी आपको बताता हूँ। यहाँ जिस प्रकार हम लोगों ने क्या किया, इसको एज इट इज लिखा, इसमें कोई चेंज नहीं किया। अब यहाँ हम लोग क्या करते हैं, जब हमारी यहाँ टू मी, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, आप लोगों का अभी वो लेवल नहीं है, क्या चीज़ें क्यों है कैसे है। जब ये आपको टू मी दिखाई दे तो आप यहाँ क्या करेंगे, सैड की जगह टोल्ड लिखेंगे। क्या लिखेंगे, टोल्ड। और इसके अलावा फिर इसको आप रिमूव करके ये यहाँ आप इसको लिखेंगे। यहाँ तक ये आपको आ गया होगा समझ में। अब यहाँ आप चाहे आपको कोई सा भी टेंस हो, कुछ भी हो, टेंस से हमें कुछ लेना देना नहीं है, आप लोगों को कुछ चेंज नहीं करना है। नेक्स्ट ले लेते हैं, जैसे हमने लिखा है यहाँ he will say, he will say, तो अब आप लोग जब इसे चेंज करेंगे तो किसमें चेंज करेंगे, आप इसको ना एज इट इज ही लिखेंगे, he will say, he will say. क्यों लिखेंगे, क्योंकि आपको पता है कि जब से के बाद पीछे कुछ नहीं होता है तो हम उसको एज इट इज ही लिख लेते हैं। लेकिन यही अगर वो ये कहता है, आप लोगों से कहता है he says to me, he says to me, तो यहाँ मी दे दिया है टू मी। अब इसको क्या करेंगे, हम यहाँ इसको टेल्स में चेंज करेंगे, टेल्स मी। अब ये आप लोगों को समझ में आया या नहीं आया, ये आप पहले तो मुझे ना कमेंट करके भेजें, बताएं। अब बात आती है ये कि जो नेक्स्ट है सर इसको कैसे बनाएं, ये तो आपको समझ में आ गया, ये तो आप आराम से कर सकते हो। इससे नेक्स्ट जब आप समझना चाहते हो कि इसको हम रिपोर्टिंग वर्ब बोलते हैं, इसको हम रिपोर्टिंग वर्ब बोलते हैं। वैसे तो यहाँ मुझे ये बताना इसलिए अच्छा नहीं लग रहा है आप लोगों को, आप लोगों का जो लेवल है वो छोटा है, ना ही मैं आप लोगों को कोई रूल बताने वाला हूँ, मैं तो बस आपका जो सेंटेंस है उसे सही करके आप अपना मार्क कैसे लें वो आपको बताने वाला हूँ। अब यहाँ जैसे कह रहा है I am reading a book, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, ये हम लोगों ने देखा, इसको ना हम देखिए ये इसको हम इन तीनों में चेंज करते हैं। तो तीनों में चेंज कैसे करते हैं, ये आप लोग ये ध्यान रखना, जब यहाँ सेज आ जाए और विल आ जाए तो ये जो सेज और विल है ना बच्चों, ये विल वाला तो आप लोगों को पता है कौन सा टेंस होता है, ये हमारा फ्यूचर टेंस होता है। कौन सा होता है, फ्यूचर टेंस होता है। और जिसमें हमारा क्या आ जाता है, ही के साथ हमारा सेज आ गया, वो क्या होता है, हमारा प्रेजेंट टेंस होता है, प्रेजेंट टेंस होता है। तो ये आप लोगों को प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस दोनों का पता लग गया। अब आपको ये दोनों का पता लग गया। इसके अलावा जो रह जाता है ये सैड है, तो ये क्या है आपका जो सैड हमारा, ये हमारा पास्ट टेंस है। कौन सा है, पास्ट। चलो इसको यहाँ मेंशन कर देते हैं, ये हमारा कौन सा है, पास्ट टेंस है। अब जब हम ये पास्ट टेंस की कोई बात कहते हैं ना, तो इसको भी हम पास्ट टेंस में लिखते हैं। कैसे लिखते हैं समझते हैं, आइए। जो हमने कहा ही सेड that, अब आता है जो हमारा आई है, आई है, आई क्या है हमारा सब्जेक्ट, आई क्या है हमारा, आई हमारा सब्जेक्ट है, आई क्या है हमारा सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट को क्या करते हैं, जब हमारा यहाँ आई लिखा होता है, क्या लिखा होता है, आई, आई जब भी कभी यहाँ हमारा आ जाता है तो इसकी जगह पे ना जो यहाँ सब्जेक्ट कुछ भी दे रखा हो, he she it I we you they, यदि यहाँ आई आता है तो उसकी जगह पे इस सब्जेक्ट को लिख देते हैं, इसको आप ध्यान रखें। अब आपको पता चल जाना चाहिए ये क्या आ जाएगा आई। और एम की पास्ट टेंस फॉर्म क्या होती है, वॉज। रीडिंग का बिल्कुल कोई चेंज नहीं होता है, सिर्फ यही होता है, I N G वाले वर्ब को चेंज नहीं करते हैं। अब आता है आ बुक, आ बुक को भी हम एज it is ही लिखेंगे, इसमें भी हम लोग कोई चेंज नहीं करेंगे। अब बात आती है कि फुल स्टॉप लगाएंगे, ये कॉमा वगैरह जो है ना ये हट जाते हैं। इसका मतलब इसका जो आंसर बना वो क्या बना, I was reading a book, ये इसका जो आंसर है। अब आई जो हमने लगाया ना, आई को आपको देखना है, मैंने क्या बताया था आपको, that means आपने इस सेंटेंस को एज it is लिख लिया पहले। अब आपको ये देखना है भाई यहाँ जो आई है इसको कहाँ चेंज करना है। तो मैंने बताया था आपको कि आई जब आ जाए ना, आई की जगह पे किस वाले सब्जेक्ट को लिखते हैं, इस वाले को। अब इसमें देखिए ये क्या है, यहाँ सब्जेक्ट हमारा ये रहा, तो इसका मतलब अब आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ ये करना है, जो आई है इसको हम रिप्लेस कर देंगे ही में, किसमें ही कर देंगे, ही में। और हाँ, एक चीज़ का और विशेष ध्यान रखें, जब आप लोग इसको यहाँ से चेंज करते हैं तो ये स्मॉल में लिखा जाता है, कैपिटल में नहीं लिखा जाता। ये आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट हो गया। आप लोगों को कितना समझ में आया एक बार मुझे ज़रूर बताएं। अब इसके अलावा आता है कि हमारा जैसे हमने लिखा he will say, तो आपको ये पता है हमारा ये कौन सा सेंटेंस है, असर्टिव। असर्टिव होता है तो कंजंक्शन क्या लगाते हैं, या that he लगाते हैं। अब जब दैट लगा देते हैं तो जब ये हमारा विल होता है ना, विल और ये यानी कि फ्यूचर और प्रेजेंट और फ्यूचर होता है, तो यहाँ हम इस टेंस में कोई चेंज नहीं करते। इसको क्या करते हैं हम लोग, सीधा की सीधा बस हमें एक स-, जो सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट की कंडीशन से टेंस का कोई लेना देना नहीं होता है। अब यहाँ ये तो आएगा ही आएगा ही, और ही के साथ इज लगाएंगे, एम लगा ही नहीं सकते। He is reading a book, he is reading a book. अब आप लोग एक चीज़ और नोटिस करना है, यही की यही जो मैंने आपको बताया है, आप लोग ये देखना कि that he is reading a book, ये आपका हो गया, अभी बिल्कुल करेक्ट है। अभी इसी को यदि हम यहाँ ले लेना चाहते हैं, he tells me, ये क्या बनेगा, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, दैट हमने यूज़ किया। क्यों यूज किया कि आपको पता है हमारा असर्टिव सेंटेंस है रिपोर्टेड स्पीच में, रिपोर्टेड स्पीच को मत समझो, कॉमा के बाद वाला जो है हमारा वो क्या है कि यहाँ सब्जेक्ट से शुरू होता है और यहाँ पीछे फुल स्टॉप आता है। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ हम लोग सिर्फ और सिर्फ that he लगाते हैं, बाकी कंडीशंस वही हैं, दैट वही आ रहा है। अब यहाँ जो सब्जेक्ट है आई, ये वही कंडीशन फॉलो करेगा। आई जब होता है तो वहाँ क्या करते हैं हम, जो हमारी यहाँ जो बिगनिंग वाला सब्जेक्ट होता है इसकी जगह पे किसको लगाते हैं हम, इस बिगनिंग वाले सब्जेक्ट को लगाते हैं। तो ही ले लिया हमने, ही लेने के बाद में हमने क्या किया, ही के साथ इज ही लगाएंगे, he is reading a book, he is reading a book. तो ये आप लोगों को मैंने जो बताया समझ में आया, कितना समझ में आया है। यहाँ आप एक चीज़ और देखें, मैंने यहाँ लिखा he was reading a book, ये अलग हो गया, और ये जो मैंने लिखे ना that He is reading a book, ये और ये वाला, ये दोनों सेम हो गए बच्चों, ये दोनों सेम हो गए। अब इससे आप लोगों को क्या पता चलता है, that means इससे आप लोगों को ये पता चलता है कि सिर्फ और सिर्फ आपको क्या सीखना है। यदि यहाँ हमारा पास्ट टेंस होता है, क्या होता है, पास्ट टेंस, दैट मीन्स जो हमारा कोमा से पहले है, यदि हमारा पास्ट टेंस होता है, क्या होता है, पास्ट टेंस, बस वही आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, यही समझना है, तभी आकर के आगे आपको कोई परेशानी आती है। क्योंकि जब ये हमारे यहाँ पास्ट टेंस है, अभी पास्ट टेंस कैसे है, जैसे हमने लिखा से, इसकी जो ये फॉर्म है सैड, ये क्या है, पास्ट टेंस, ये क्या है, प्रेजेंट टेंस फॉर्म है। तो पास्ट टेंस फॉर्म यदि यहाँ आ गई, इसीलिए हमने इस प्रेजेंट टेंस फॉर्म को किसमें किया, पास्ट टेंस फॉर्म में चेंज किया। और इसके साथ साथ हम लोगों ने क्या नोटिस किया, हमने ये नोटिस किया रीडिंग यहाँ भी है, आप बुक यहाँ भी है, यहाँ भी है, रीडिंग यहाँ भी है, आप बुक यहाँ है, यहाँ भी है, रीडिंग यहाँ भी है, आप बुक यहाँ भी है, रीडिंग यहाँ भी है, आप बुक यहाँ भी है, कोई चेंज नहीं हुआ। अब इससे आगे नेक्स्ट जो आता है वो आपको क्या देखने को मिलता है, वो ये देखने को मिलता है आई जो यहाँ था, इसके हिसाब से हमने क्या किया, यहाँ ही को लिखा। इसके अलावा हमने यहाँ देखा जो हमारा आई यहाँ है, तो इसकी जगह पे हमने क्या किया, जैसे फ्यूचर में हमने इसे यूज़ किया था, इसके लिए जब हमने यूज़ किया है तो यहाँ जो हमारा आई है उस आई को क्या किया हमने यहाँ इसके हिसाब से उसे रिप्लेस किया है। इसके बाद में जब हमने इस सेंटेंस को सेम को यहाँ लिखा, यहाँ भी हमने क्या देखा, यहाँ आई था, उसमें क्वेश्चन में आई है यहाँ, और इस आई की जगह पे हम लोगों ने क्या किया, यहाँ ही को लिखा। दैट मीन्स यहाँ ही था, इसीलिए यहाँ हमने ही को लिखा। बाकी इज रीडिंग अ बुक और यहाँ भी इज रीडिंग अ बुक, इन दोनों में कोई चेंज नहीं आया। दैट मीन्स हमें ये पता चल जाता है कि जब हमारा फ्यूचर और प्रेजेंट में रिपोर्टिंग वर्ब किसमें होती है, दैट मीन्स यहाँ आप लोग इसको समझिए, जब हमारी रिपोर्टिंग वर्ब किसमें हो, फ्यूचर और प्रेजेंट में होती है, फ्यूचर और प्रेजेंट में होती है, तो वहाँ क्या होता है, वहाँ आप लोगों को ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी होती है। वहाँ आपका जो ये किसमें है, प्रेजेंट में, तो ये किसमें है, प्रेजेंट में, तो ये किसमें है, प्रेजेंट में, और ये किसमें है, प्रेजेंट में, वहाँ टेंस आपका वही रहता है, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस आपको क्या करना होता है, यदि आप लोगों को ये पास्ट में यहाँ दे देता है तो इसको आप लोग क्या करते हैं, यहाँ भी इस रिपोर्टेड स्पीच को भी, दैट मीन्स जो आगे इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला सेंटेंस है उसको भी आप लोग किसमें करते हो, उसको भी पास्ट टेंस में ही यूज करते हो। मैंने यहाँ बहुत कम लिखा है आप लोगों को समझाने के लिए। अब ये आप लोगों को देखना है कि आपको कितना समझ में आता है, समझ में नहीं आता है आप लोग कमेंट करेंगे। और इसके अलावा ऑनलाइन क्लास के लिए आप लोग अपना फ़ोन उठाइए जल्दी से और ऑनलाइन क्लास अपनी बुक कीजिए, रजिस्ट्रेशन कराइए, ऑनलाइन क्लास लीजिए। आपको ना इसी तरह से बहुत अच्छी तरह से डिटेल्स में आपको समझाया जाएगा। नेक्स्ट मैं आपको जो नेक्स्ट क्लास में आता हूँ वहाँ आपसे फिर एक दो क्वेश्चंस ऐसे लाता हूँ, वहाँ आप लोगों को प्रैक्टिस कराता हूँ। तब तक के लिए टेक केयर, अच्छी तरह से अपना ध्यान रखें, मेहनत करके पढ़ें, सर्दी से बच के रहें। फाइनल एग्जाम आने वाला है, बस जोश के साथ बिल्कुल तैयारी में अच्छी तरह से लग जाएं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.